हेलो दोस्तों, स्वागत है भाई आपका हमारे चैनल AskRohit पर। और भाई एक तगड़ा वाला Good News है। Good News क्या है? गूगल का Core Update। हर बार आपको लगता है यार जब गूगल का Core Update आता है ना, तो हर बार यार ब्लॉगर को ये डर सताता है कि भाई अब वेबसाइट की तो भाई वॉट लगने वाली है, वेबसाइट का ट्रैफिक जो है वो डाउन होने वाला है, पता नहीं क्या होगा, वेबसाइट गूगल से क्या कम्प्लीटली डी इंडेक्स हो जाएगी। बट इस बार भाई थोड़ी सी कहानी डिफरेंट है। हालाँकि उस, हालाँकि उसका Core Update से बहुत ज़्यादा रिलेशन तो नहीं कहा जाएगा, बट एक चीज़ जो है वो गूगल ने आइडेंटिफाई करी है और उसका प्रैक्टिकल लेवल पर रिजल्ट जो है वो मुझे अपने ब्लॉग के ट्रैफिक पर यार दिखाई दे रहा है। थोड़ा सा प्रैक्टिकल लेवल पे मैं आपको स्क्रीन पे भी चीज़ें दिखाऊंगा, तो चलो यार थोड़ा सा मैं आपको लेकर चलता हूँ स्क्रीन पर। तो सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले भाई ये अपना चैनल AskRohit ना सब्सक्राइब किया हो तो चैनल वगैरह को सब्सक्राइब कर लो भाई, क्या कर रहे हो, और वीडियो को भी यार लाइक कर देना। ऐसी अपडेट्स जो भी मेरे थॉट प्रोसेस रहेंगे, जो भी मैं देखता रहूँगा अपने चैनल में यार आप लोग के साथ शेयर करता रहता हूँ। तो सबसे पहले तो भाई सिंपल सा चीज़ है, ये अनाउंसमेंट थी पंद्रह तारीख के आसपास जो है वो गूगल में यार Core Update आई थी। ये सर्च इंजन लैंड करके है, यहाँ पर आप देखो one of the aims of the Google August 2024 core update is to surface useful, ऐसे करके देखोगे तो नॉर्मल। अब ये जो अपडेट वगैरह है ना यार, ये Core Update वगैरह ये टाइम टू टाइम जो है वो आती रहती हैं। बीच में कुछ अपडेट आई थी यार जो बहुत खतरनाक थी, जिससे क्या है अ, बहुत सारे भाई ब्लॉगर लोगों का, हम जैसे लोगों का यार ना, आप लोग में भी बहुत सारे लोग हो गए भाई जिनका अब तो ब्लॉगिंग कैरियर ही ख़त्म हो गया भाई। कोई एक वेबसाइट पर जो डिपेंडेंट थे, जो मल्टीपल वेबसाइट चला रहे थे उनका तब भी कुछ ठीक ठाक था, इतना इनकम जो है वो डाउन नहीं हुआ था। जिनका भाई जो एक या दो वेबसाइट पर डिपेंडेंट थे, पूरी पूरी चीज़ें जो है सीधे जीरो पे पहुंच गई थी, इतनी बुरी हालत हुई थी। खासकर ये हालत जो है वो सितंबर से लेकर के स्टार्ट हुई थी और भाई ये जो मार्च आर्च में आया उसके बाद जो है हालत बहुत ज़्यादा बुरी हुई थी। तो अभी यार फिलहाल ये Core Update आया, बट Core Update के साथ एक चीज़ और आई हुई है। और क्या आइडेंटिफाई गूगल ने करा है, आप जाओगे यहाँ पर, ये ऑफिशियल गूगल का यार गूगल सर्च सेंट्रल करके Twitter हैंडल है, यहाँ पर आप देखोगे जा करके, देखो इनको थोड़ा सा ना फॉलो करके रखा करो तो आपको जो है वो थोड़ा सा पता चलता रहेगा भाई क्या चीज़ चल रही है क्या चीज़ नहीं चल रही है। अब यहाँ पर आप जो है ना ये वाला जो है ये ट्वीट आप जो है ध्यान से पढ़ना, मेरे साथ साथ मैं भी आपके साथ साथ पढ़ूंगा। थोड़ा सा मैं एक बार और स्क्रीन को जूम कर देता हूँ। There's an ongoing issue with the ranking in Google search that affects a large number of search results. We have identified the root cause. This issue is unrelated to the ongoing core update rollout announced yesterday. अब देखो गूगल ने जो है ना वो फाइनली यार एक्सेप्ट करा है कि हाँ यार एक इशू चल रहा है रैंकिंग के साथ, कि बहुत सारे लोगों का जो है ना वो यार रैंकिंग वगैरह जो है वो डिस्टर्ब हुआ है और उस इशू को हमने आइडेंटिफाई कर लिया और उसे जो है हम फिक्स करने का ट्राई कर रहे हैं, मतलब उस पर जो है वो काम शुरू हो गया। जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आप जाओगे इस पेज पर और यहाँ पर भी भाई सेम चीज़ ही जो है लिखी हुई है। यहाँ पर देखो पंद्रह तारीख के आसपास जो है वो इन्होंने जो आइडेंटिफाई करा there is ongoing issue और यहाँ पर आप देखोगे सोलह तारीख को तो ये अपडेट कर रहे हैं कि we are still working on fixing the issue with ranking next update will be in with seventy two hours मतलब कि बहत्तर घंटे के अंदर कोई और अपडेट जो है इस पर मिल जाएगी। अब ये एक एक्चुअल में प्रॉब्लम था, ऐसा कह पाना बड़ा मुश्किल है। जो भी यार इंडिविजुअल लेवल पे वेबसाइट चल रही थी, जो नया पब्लिशर इस पे काम कर रहे थे, भाई वेबसाइट बिल्कुल गायब ही हो गए थे। गायब ही हो गए थे यार। मतलब कि कई बार पेजेस इंडेक्स दिखाई दे रहे हैं बट भाई जो बंदा दू, पहली दूसरी या तीसरी पोजीशन पर रैंक कर रहा था उसको पता नहीं कहाँ पर फेंक दिया है। पेज इंडेक्स है जब आप पूरा यूआरएल टाइप करके गूगल में देखोगे तो पेज इंडेक्स दिखाएगा बट भाई पता नहीं कहाँ रैंकिंग चली जाएगी सडन अचानक से। और सही कॉन्टेंट के साथ ऐसा हो रहा था क्योंकि मेरे साथ खुद ये चीज़ हुई थी। बट क्या करा जाए? बट फाइनली बहुत सारे लोगों ने यार फीडबैक दिया होगा, बताया होगा यार गूगल को कि भैया देखो ये है हिसाब किताब। और देखो पब्लिशर के भरोसे ही यार गूगल की वैसे तो कहानी चल रही है, अभी तक तो ऐसा ही है, क्योंकि भाई जब पब्लिशर रेवेन्यू बनाएँगे तभी इनको जो है उसका जो ये परसेंटेज लेते हैं तो कहानी चलती है। तो फाइनली इस चीज़ पर यार काम हो रहा है। तो इस चीज़ पर जब काम हो रहा है तो यहाँ पर भी आप देखोगे, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी एक चीज़ जो है वो साफ साफ मेंशन करी गई है। देखो the September 2023 helpful content update that seems to have a negative impact on many small and independent publisher. अब स्मॉल और इंडिपेंडेंट पब्लिशर का मतलब क्या हुआ, जो सोलो अपना ब्लॉग रन कर रहे हैं, जिनकी प्रॉपर कोई कंपनी वंपनी नहीं है, जैसे हम लोग इंडिविजुअली यार कोई वेबसाइट वगैरह बना करके उसमें रैंकिंग वगैरह कर रहे हैं, ठीक है ना, वो या जो स्मॉल पब्लिशर वगैरह उन पर यार सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा था। तो उसको जो है ये थोड़ा सा यहाँ पर जो है वो हाईलाइट करा जा रहा है। बाकी आप इस अपडेट में देखना, ये अपडेट वैसे नॉर्मल जनरल टाइप की अपडेट है और इसमें कुछ ऐसा नहीं है, बट इस चीज़ को अलग से हैंडल जो है वो करा जा रहा है। ये जो एरर वाली प्रॉब्लम है जो उन्होंने यहाँ पर मेंशन करी है उसको अल, अलग से जो है वो यहाँ पर देखा जा रहा है, ठीक है। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ भाई ये Good News है, और ये Good News आपके लिए भी हो सकती है। आप भी जरा अपना सर्च कंसोल जरा देखना, मैं आपको अपना सर्च कंसोल दिखाता हूँ। ये देखो, ये मेरा एक सर्च कंसोल है एक वेबसाइट का, थोड़ा सा मैं और जूम करता हूँ, आप देखो तीन महीने का डेटा यहाँ पर खुल खुल के रख करके रखा है। इससे पहले इस पर और भी बहुत अच्छा ट्रैफिक आता था, अभी मैं उसको भी यहाँ पर दिखाऊंगा। देखो अठारह हज़ार, उन्नीस हज़ार इस तरीके का इसमें जो है वो डेली क्लिक्स आ रहे हैं, और ये धीमे धीमे यार डाउन ही होता चला जा रहा है। मतलब कई ऐसे कीवर्ड थे जिस पे यार मेरा वेबसाइट यार बढ़िया तरीके से रैंक कर रहा था, बट उनमें मेरी पोजीशन या तो बहुत नीचे धीमे धीमे जा रही थी, और पता नहीं कौन कौन सी वेबसाइटें जो है उस पर रैंक कर रही थी। कई कई चीज़ों में तो भाई कोरा का ही दिखने लग जा रहा था ना, और जबकि यार मेरा कंटेंट जो एक्चुअल में जो मेरे पेज में डिस्प्ले हो रहा है वो ज़्यादा डिटेल्ड मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने उस पर डिस्प्ले कराया। अब ये जो अनाउंसमेंट हुई है ना, उसके बाद से आप देखोगे यहाँ नॉर्मल सा इसने बिल्कुल से जो है वो उड़ी मार दी, पंद्रह तारीख है। और अभी मैं कल अगर आपको दिखाऊंगा ये दो दिन पीछे चलता है, उसके बाद से अब देखो कई बार ये अपडेट जब हम लोग को जब ये नोटिफिकेशन देते हैं उसके पहले से थोड़ा सा इसमें काम होना स्टार्ट हुआ था। तो मैं यहाँ पर जो है वो सडन एकदम से इंक्रीमेंट यहाँ पर देख पा रहा हूँ।
क्यों? क्योंकि जो कीवर्ड मेरी वेबसाइट यार कह सकते हैं नहीं दिख रही थी यार, बहुत नीचे चली गई थी, उन सारे कीवर्ड पे वापस से मेरी वेबसाइट जो है वो गूगल में दिखने लगी। मैंने वेरीफाई करा तभी ये ट्रैफिक मुझे काफ़ी ज़्यादा दिखाई दे रहा है। और इवन अभी मैं सोलह तारीख का जो ये अपडेट आएगा तो ये और ऊपर चला जाएगा, तीस या पैंतीस हज़ार तक जो है वो जाना चाहिए। अगर मैं यहाँ पर जाऊँ सर्च रिजल्ट पे मैं यहाँ जाता हूँ, ये देखो इसके पीछे कारण क्या है, इंप्रेशन ही बढ़ गया। मैंने बोला ना कुछ कीवर्ड पर यार मेरे यूआरएल दिख ही नहीं रहे थे, कुछ कीवर्ड पर पता नहीं कहाँ गायब हो गए थे, कुछ कीवर्ड पर दिख रहे थे, कुछ कीवर्ड पर दिख नहीं रहे थे जिसमें पहले दिखा करते थे। इसको मैं लेकर के जाता हूँ सिक्स मंथ पे, ठीक है ना। देखो मतलब धीमे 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 जो है ये यार अपडेट के बाद से ना इसका ट्रैफिक भाई डाउन ही डाउन डाउन डाउन, अचानक से नहीं डाउन हुआ, बट भाई इस पर ऐसा लग रहा था बहुत प्रेशर टाइप का है कुछ जो ना, ये धीमे धीमे इसका ट्रैफिक जो है भाई वो डाउन होता चला जा रहा था। इसको वापस से मैं एक बार जो है लास्ट ट्वेल्व मंथ करता हूँ। लास्ट ट्वेल्व मंथ पे देखो भाई इसमें कितना जोरदार जो है वो ट्रैफिक आया हुआ है। और मैं दिखाता हूँ, ये देख सकते हो यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर ट्रैफिक कितना आ रहा था, पैंतीस हज़ार, इकतीस हज़ार, पैंतीस हज़ार, देखो तीस पैंतीस हज़ार के आसपास जो है इसमें डेली ट्रैफिक था। और भाई बस ये जो है ना, ये यहाँ पर जो है मार्च आर्च में जो है ना, ये फरवरी से जो है इसमें कुछ प्रॉब्लम हो गई और उसके बाद मार्च के बाद से भाई ये जो है ये बिल्कुल से इसकी हालत जो है वो ख़राबी होती चली जा रही थी। और अभी आप देखोगे तो वापस से यार मुझे लग रहा है कि मेरे को जो है ये जो मेरा ट्रैफिक था ना पैंतीस चालीस हज़ार डेली का, वो यार वापस से जो है शायद वहाँ तक रिकवर होकर के पहुँच जाए कहानी। तो ये है। तो अभी तक तो यार एक तरीके से काफ़ी निराशा ही थी कि यार ट्रैफिक वगैरह जो है यार वो ब्लॉग का डाउन हो रहा है, बट अब एक उम्मीद जग रही है कि हाँ यार ऑर्गेनिक लेवल पर यार हो सकता है चीज़ें यार फिर से थोड़ा स्टेबल हो, गूगल जो है वो ध्यान दे रहा है। और रही बात यार कि बहुत सारे लोग एआई की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, बट यार फिर से मैं वही बोलूँगा कि अभी गूगल के पास जो है वो सबसे बड़ा मार्केट शेयर है। बहुत ज़्यादा लोग अभी भी गूगल को यूज़ करते हैं, तो बहुत वास्ट लेवल पर जो है वो अभी लोग हैं। अब बस आते चीज़ें फिक्स हो जाए, थोड़ा सा छोटे पब्लिशर को भी अगर रैंकिंग वगैरह मिले यार तो उसका तो यार मिलियंस के ट्रैफिक पे ही काम हो जाता है। हम तो वो बात ही नहीं कर रहे हैं यार जो न्यूज़ व्यूज़ वाली वेबसाइट है जिनमें भाई छः छः करोड़ का ट्रैफिक आ रहा है, हम लोग को तो भाई एक दो मिलियन ट्रैफिक मिल जाए अपना, उससे यार मस्त तरीके का earning और गुजर बसर वगैरह जो है हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके के यार अपडेट हैं, आप भी यार आइडेंटिफाई करना और बताना कि क्या आपका ब्लॉग का ट्रैफिक यार कुछ रिकवर हो रहा है। बहुत सारे लोग पूछते थे कि यार ये ट्रैफिक कब रिकवर होगा, अपडेट आई है, बड़ी खतरनाक अपडेट आई है, इससे हमारा ट्रैफिक यार कब रिकवर हो पाएगा जा करके। तो यार ये एक चांस बन रहा है, क्योंकि ये एक्चुअल में गूगल खुद एक्सेप्ट कर रहा है कि हाँ एक जेन्युइन प्रॉब्लम है, दिक्कत हुई है, जो स्मॉल पब्लिशर है, छोटे पब्लिशर है, इंडिविजुअल पब्लिशर है, उनकी वेबसाइट पर काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ा है। फीडबैक में लोगों ने भाई इनको बताया होगा, इनका एक फीडबैक वाला फॉर्म रहता है ना, उस पर लोगों ने बताया होगा। उसके बाद इन्होंने अपना देखा और फिर ये चीज़ को एक्सेप्ट कर रहे हैं कि हाँ यार हमारी साइट से प्रॉब्लम थी। तो अगर आप जेन्युइन काम कर रहे थे, सही से चीज़ें कर रहे थे, अपना कॉन्टेंट वगैरह सही से जनरेट कर रहे थे, तो चांस इस बार बन रहा है कि आपका ट्रैफिक वगैरह जो है वो रिकवर हो सकता है। चलो यार यही अपडेट था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। और जो भी आपका यार एक सोचना सजेशन हो या आप जो आइडेंटिफाई कर रहे हो देख रहे हो ना, वो भी यार कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।